आगे ले जाते हुए एक नया कॉन्सेप्ट सीखेंगे जिसके फेलियर के चांसेस ना के बराबर होंगे और आप प्रॉफिट बुकिंग बहुत बड़े लेवल पर करेंगे। अच्छा, दूसरी बात एक और है, आप लोगों ने बहुत रिक्वेस्ट किए हैं कि प्राइस एक्शन की सीरीज़ की शुरुआत बिगनिंग से की जाए, ठीक है। तो आप लोग कमेंट कीजिएगा इस वीडियो के नीचे कि आपको अगर चाहिए है तो बताइए, और अपने दोस्तों के साथ, मित्रगणों के साथ, अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर कीजिए, ठीक है। और सभी लोग अगर सीखेंगे तो मैं ज़रूर आप लोगों को सिखाऊंगा। बिल्कुल बेसिक से शुरुआत करके प्राइस एक्शन को बहुत अच्छे से आपको मैं सिखा दूंगा। समझिए, नीचे कमेंट सेक्शन में आप लिख सकते हैं कि आपको वो प्राइस एक्शन की सीरीज़ बेसिक से सीखना है, मैं बिल्कुल प्राइस एक्शन आपको बेसिक से सिखाऊंगा, ठीक है। इसके बाद डिस्क्रिप्शन में आपके पास टेलीग्राम और व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक है, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर जो भी ट्रेड्स, जैसे कि आज हम लोगों ने प्राइस को लॉन्ग किया, लॉन्ग करने के लिए हमारे पास कुछ रीज़न थे। रीज़न, पहला रीज़न था अनटेस्टेड जोन। अनटेस्टेड जोन समझते हैं? अनटेस्टेड जोन का मतलब होता है किसी बड़े टाइम फ्रेम के बायर जो पिछली बार डिमांड क्रिएट करके गए, आप किसी छोटे टाइम फ्रेम पर आकर उनको टच करें, तो पहली बार टेस्ट कर रहे हैं अनटेस्टेड जोन। एक बार भी आपने इस बायर की को टेस्ट नहीं किया था, आप फर्स्ट टाइम 100 से आप 120 तक गए और फर्स्ट टाइम आके यहाँ पे टच कर रहे हैं। और ये बायर है आवरली या डेली टाइम फ्रेम का, और आप आए हैं 5 या 10 मिनट के टाइम फ्रेम से, ठीक है। फिर आप क्या करते हैं, एक बार टच करते हैं, टच करने के बाद थोड़ा सा ऊपर जाते हैं, नीचे आकर एक बार इसको ब्रेक करने की कोशिश करते हैं और दोबारा इसी जोन में आ जाते हैं। तो मैंने आपको बताया ये ट्रैप हो गए, ट्रेड द ट्रैप को यहाँ ट्रेड कीजिए, लॉन्ग कर दीजिए। आज का प्राइस एक्शन डे लो को ब्रेक करने के बाद कुछ इसी तरह का था, मैं आपको दिखाता हूँ, आइए, ठीक है। तो हम लोगों ने लॉन्ग किया, अभी दूसरी अपॉर्चुनिटी के लिए हम लोग इंतज़ार कर रहे हैं। अगर मार्केट दूसरी अपॉर्चुनिटी देगा तो दोबारा ट्रेड करेंगे। ये हाई निकलने के बाद अगर सस्टेनेबिलिटी मिलती है तो दोबारा दूसरा पोजीशन एग्जीक्यूट करेंगे और फिर से प्रॉफिट बुकिंग करेंगे। क्या हुआ देखिए, प्राइस क्या कर रहा है देखिए ध्यान से, एक बड़ी कैंडल का फॉर्मेशन लो लगे और दोबारा इस जोन के नीचे आकर यहाँ पर देखिए इंगल्फिंग। मैंने लास्ट वीडियो कल के सेशन में इंगल्फिंग को कवर अप किया, कल के सेशन में बॉडी टू बॉडी, एक बॉडी को कवर अप करके एक बॉडी बनती है, रेड कैंडल की बॉडी को कवर अप करके ग्रीन कैंडल का बॉडी बनता है। तो मैंने कहा ये अब दोबारा से इस लो के नीचे ट्रेड नहीं करेगा, तो हम लोगों ने लॉन्ग किया और ये मोमेंटम हम लोगों को मिला, ठीक है। अभी प्राइस यहाँ ट्रेड कर रहा है। अगर ये मोमेंटम दोबारा से कैरी ऑन होगा और दोबारा से सैंतालीस आठ सौ के ऊपर जाएगा तो हम लोग और एग्रेसिव लॉन्ग करेंगे और आप पाएंगे तो देखिएगा प्राइस और हायर साइड मोमेंटम की तरफ बढ़ेगा। अगर सैंतालीस आठ सौ के ऊपर ट्रेड करता है तो, तब तक नहीं, जब तक सैंतालीस आठ सौ के ऊपर अब नहीं जाएगा तब तक फर्दर लॉन्ग अप पोजीशन नहीं करेंगे, ठीक है। बात क्लियर हो गई। अच्छा, अनटेस्टेड जोन भी हम लोग देख लेते हैं। अनटेस्टेड जोन आप किसी भी आवरली टाइम फ्रेम पर आ जाइए, ठीक है, आवरली टाइम फ्रेम पर आ जाइए।
बहुत आसानी से इन चीज़ों को बहुत धीरे धीरे सीखा कीजिए। देखिए लाइव मार्केट है, आसानी से हम लोग इसी तरह ट्रेड करते हुए आगे बढ़ते हैं। ये अनटेस्टेड जोन है, ठीक है। इसको अगर बॉडी बॉडी साइज से मार्किंग करेंगे ना तो इसको आप ऐसे ले आइए उठाकर और ऐसे प्लॉट कर दे, तो बॉडी साइज से मार्किंग हुई। तो इसी बॉडी साइज से देखिए बाइंग उठाने की कोशिश किया मॉर्निंग में, और हम लोगों ने उसको वहीं अपने छोटे टाइम फ्रेम के प्राइस पर ग्रैब कर लिया अपॉर्चुनिटी को और वहाँ पर प्रॉफिट्स बुक कर लिए। आपको वो पोजीशन इंस्टाग्राम ज्वाइन कीजिए, देखिए आपको पोजीशन दिया गया होगा। आ, हम लोगों ने जो पोजीशन लिया था 46,500 के पुट को शॉर्ट किया था, ठीक है, और इसको फिर हम लोगों ने आसानी से प्रॉफिट बुकिंग कर ली। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। आज हम लोग जो सीखने वाले हैं वो हमारा पर्सनल एक फॉर्मेशन है जिसकी कहीं भी किसी भी कंडीशन में कोई भी प्राइस एक्शन में फेलियर देखने को नहीं मिलता। क्या बोलता हूँ, कहीं भी किसी कंडीशन में प्राइस एक्शन में फेलियर देखने को नहीं मिलता। फॉर्मेशन क्या है? फॉर्मेशन है दो कैंडल्स के बीच में एक प्राइस का रह जाना, जैसे कि अभी हो रहा है। अगर आप देखें तो ये फॉर्मेशन, ये रिसेंट आपको अभी देखिए, इसीलिए मैं कहता हूँ लाइव टेस्ट किया कीजिए। अब बैक टेस्ट तो मैं करा दूंगा, ये लाइव टेस्टिंग है। इनके हाई लो मार्क कर लीजिए इन दोनों कैंडल्स के, ये जिधर निकलेंगे उधर मोमेंटम आएगा, लिख कर दे सकता हूँ जिधर निकलेगा प्राइस। क्यों? देखिए मैं आपको समझाऊं, एक प्राइस ध्यान से सुनिएगा, एक एक कॉन्सेप्ट को समझ लीजिए। मैं कहता हूं कि कोई प्राइस 1000 पर ओपन हो रहा है, ओपन प्राइस क्या है 1000, ठीक है। अब जाकर ये हाई लगाता है 1100 के, ठीक है, और हाई के बाद क्लोज करने आ जाता है 1000 पर दोबारा, एक कैंडल बन गई दोबारा। अब ये सेलर जो शॉर्ट कर रहा था, पहले क्या आई है बाइंग, फिर क्या आई है सेलिंग, फिर दोबारा ये सेलिंग कंटिन्यू रहती है, एक क्लो, क्लोजिंग हो गई एक घंटे की कैंडल, दोबारा से प्राइस गिरते हुए आया 900 अगली घंटे की कैंडल में, और क्लोजिंग करने फिर गया 1000 पे। अब बताइए, आपसे कोई पूछे दो घंटे के बाद आकर कि प्राइस क्या है, तो आप बोलेंगे दो घंटे पहले भी हज़ार था, अभी भी हज़ार है। लेकिन अब वो पूछेगा बिटवीन द प्राइस क्या हुआ, इस पूरे तीन घंटे की दो घंटे की ड्यूरेशन में क्या हुआ, तो आप बोलेंगे एक बार बायर्स ने मॉर्निंग में बाइंग की और बाइंग करने के बाद सेलर्स ने पूरी जितनी बाइंग की गई पूरी बेच दी, और बेचने के बाद अगले घंटे लगातार बेचते रहे और बेचते बेचते प्राइस को 900 तक ले आए। लेकिन निचले स्तर पर खरीदारों ने फिर खरीदारी की और प्राइस को लाकर हज़ार पर क्लोज करा दिया। क्या हुआ फिर, क्या समझ में आता है इससे? इससे समझ आता है कि 100 पॉइंट्स की पहले पॉजिटिव बाइंग आई, दोबारा से प्राइस गिरा तो 1100 से 900, 200 पॉइंट्स की सेलिंग आई, और फिर 900 से 1000, 100 पॉइंट्स की फिर बाइंग आई। तो नेट टू नेट, नेट अगर आपसे कोई पूछे नेट बाइंग है या नेट सेलिंग, आप कहेंगे इसकी कॉस्ट तो जीरो है, ना तो नेट बाइंग है या नेट सेलिंग। हाँ, यही बताना चाह रहा हूँ। जब कहीं प्राइस में एक बड़ा वॉलेटाइल मोमेंटम आता है, उसके बाद प्राइस वहीं लौट कर आ जाता है जहां से चला। ये एक इंस्टीट्यूशनल फाइट का साइन है, ये एक बड़े बायर और सेलर के बीच की फाइट को रिप्रेजेंट कर रहा है।
बात क्लियर हो गई? मैंने क्या कहा, ये एक बड़े बायर और सेलर की फाइट को रिप्रेजेंट कर रहा है। और यहाँ पर हम लोग एक चीज को बहुत ध्यान देते हैं, क्या? ट्रेड विद ट्रेंड। आप सभी लोग सीखते हैं ना प्राइस एक्शन में, ट्रेड विद ट्रेंड। अच्छा, ट्रेंड क्या होता है? जो मार्केट में प्राइस में रिसेंट डोमिनेट कर रहा है, जैसे सेलर डोमिनेट कर रहा है तो हम उसकी तरफ हैं, बायर डोमिनेट कर रहा है तो हम उसकी तरफ हैं। जैसे जब प्राइस 1000 से 1100 गया तो हम बायर की तरफ रहे होंगे, और जब प्राइस यहाँ से घूमकर दोबारा 1000 आ गया तो रिसेंट मोमेंटम क्या है, सेलर साइड, तो हम लोग सेलिंग की तरफ रहे। प्राइस फिर घूम गया, फिर 1000 आ गया, अब हम क्या दोबारा बाइंग की साइड, ठीक है। तो एक बार आप बायर की साइड थे, फिर सेलर की साइड, फिर बायर की साइड। रिसेंट मोमेंटम ये कहता है, ठीक है। लेकिन इससे कोई फायदा हुआ क्या बताइए? कोई फायदा नहीं हुआ। क्यों? बायर और सेलर ने इक्वल सेलिंग कर दी। अब हम लोग किसी की साइड नहीं रहेंगे। यहीं पर क्लैरिटी आ जाती है कि अब हम बायर सेलर किसी के साइड नहीं है, हम एक कंडीशन में पहुंच गए हैं जिस कंडीशन को हम लोग कहते हैं न्यूट्रल हो जाना। न्यूट्रल हो जाना समझते हैं कि ना तो हमारा बायस्ड मूव है अप साइड, ना ही मेरा बायस्ड मूव है डाउन साइड। बात क्लियर हो गई, ठीक है। तो इस कैंडल का फॉर्मेशन कैसे होता है? इन कैंडल्स का फॉर्मेशन होता है, एक हैमर फॉर्मेशन होगा। हैमर फॉर्मेशन कैसे होता है आप सभी को पता होना चाहिए। प्रीवियस कैंडल में, प्रीवियस सेशंस में मैंने बताया है, सॉरी प्रीवियस सेशन में मैंने बताया है। अगर आपको वो वीडियो देखना है तो नीचे जाइए, टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर आप स्क्रॉल करेंगे तो आपको वो वीडियो मिल जाएगा जहाँ पर मैंने हैमर और इन्वर्टेड हैमर को समझाया। मैं थोड़ा सा आपको यहाँ भी बता देता हूँ दो सेकेंड लेके। अभी जो मैंने आपको बताया कि कोई प्राइस ओपन के बाद एक मोमेंटम करे और क्लोज करने वहीं आ जाए हायर साइड मोमेंटम के बाद, तो जितनी डिमांड थी उतनी सप्लाई आ गई थी, तो कोई प्राइस में cost to cost net momentum कुछ नहीं हुआ, लेकिन एक बड़े खरीदार के सामने एक बड़े बिकवाल को जरूर दर्शा रही है। एक अपर विक जहां कैंडल में, जैसे यहां पर अपर विक बड़ा है तो बड़े खरीदार के सामने एक बड़ा सेलर यहां पर आ गया है, तो हाई से जब तक प्राइस नहीं निकलता है तब तक आप लॉन्ग नहीं कर सकते, शॉर्ट करना पड़ेगा प्राइस को, ठीक है। ये इन्वर्टेड हैमर का फॉर्मेशन होता है। कभी भी आप ट्रेंड में एक इन्वर्टेड हैमर बन जाए, उसके लो ब्रेक हो जाए तो शॉर्ट कर देते हैं। जैसे यहाँ पर एक अप ट्रेंड में थे, इन्वर्टेड हैमर बन गया, लो ब्रेक हो गया, शॉर्ट कर दीजिए, प्राइस गिर गया, ठीक है। इसी तरह तो ये सेलिंग का कैंडल है, इसको कहते हैं बियरिश फॉर्मेशन, और इसको एक अल्ट्रा स्ट्रॉन्ग बियरिश फॉर्मेशन कहते हैं क्योंकि बायर सिर्फ सेलिंग नहीं आई। देखिए पहले 100 से प्राइस कहाँ गया, 110, या 1000 से 1100 गया, और फिर 1100 से 100 आ गया, 1100 से 1000 आ गया, सॉरी, ठीक है। बस प्राइस को समझिए। तो 100 पॉइंट की बाइंग थी और 100 पॉइंट की सेलिंग है, तो सेलिंग कैसे आई है? सिर्फ सेलिंग नहीं है, ऐसा नहीं है कि प्राइस 1100 पर खुला था और 1000 आ गया, नहीं, ऐसे नहीं आया। प्राइस में पहले 100 रुपए की खरीदारी, तो सेलर्स ने जो सेलिंग लाई है वो बायर्स को काट कर लाई है, डिमांड को काट कर सप्लाई आई है, ये अच्छी सप्लाई कही जाती है, ठीक है। अब सोचिए इतने बड़े खरीदारों ने खरीदारी की, आपने सामने से बिकवाली कर दी, अब हो सकता है सामने से खरीदार खरीदने की हिम्मत ना कर सके, तो इसलिए इसको एक स्ट्रॉन्ग बियरिश कैंडल कहते हैं, जहां जिस कैंडल का अपर विक बड़ा हो उसको हम कहते हैं एक इन्वर्टेड हैमर कैंडल। अच्छा, अगर इसके इसको बिल्कुल उलट बना दिया जाए तो इसको हम लोग कहते हैं हैमर फॉर्मेशन।
हैमर फॉर्मेशन क्या है? हैमर फॉर्मेशन है इसका बिल्कुल उलट। पहले क्या आई होगी? सेलिंग, प्राइस गिर कर आया होगा कि हज़ार का प्राइस 900 आ गया, और फिर दोबारा से जब बाइंग आई तो जितनी बिकवाली आई उतना पूरा पूरा रिकवर कर गया। तो सेलर को काट कर बायर डोमिनेट कर रहे हैं। अच्छा, प्रीवियस कैंडल में बायर को काट कर सेलर डोमिनेट कर रहा था, अब यहाँ पर नेक्स्ट कैंडल में सेलर को काट कर बायर डोमिनेट कर रहे हैं। अब बताइए, अड़चन पैदा हुई कि नहीं दिमाग में? प्रीवियस कैंडल में हमारा जो मूव था वो बायस थे हम लोग सेलर साइड, अब इस कैंडल ने दोबारा बता दिया कि बायर साइड, और ऊपर की कैंडल बता रही है सेलर साइड। तो जब एक कैंडल और दूसरी कैंडल एक दूसरे के पूरी तरह से विपरीत हैं तो हम कैसे एक डिसीजन ले लें? नहीं ले सकते ना, नहीं ले सकते। तो इसीलिए मैंने कहा कि ये हाथियों की लड़ाई है। हाथियों की लड़ाई समझते हैं, बड़े इंस्टीट्यूशनल बायर और सेलर यहाँ पर फंस गए हैं इस जोन में, उनकी बड़ी पोजीशंस लग गई हैं। अब इस जोन को हम लोग कह देते हैं non tradable zone, non tradable zone. जैसे अभी लाइव मार्केट चल रहा है ना, मैं लाइव प्राइस पर काफ़ी अपने ट्रेडर्स के साथ इस तरह के सेशंस करता रहता हूँ, वहाँ पर हम लोग ट्रेडिंग करते हैं। जैसे ये ये लाइव प्राइस चल रहा है, अब लाइव प्राइस में यहाँ पर देखिए ये फॉर्मेशन हो गए। अब जब तक प्राइस इन कैंडल्स के ऊपर या नीचे नहीं निकलेगा तब तक हम लोग न्यूट्रल हैं, बायस्ड नहीं, किसी भी मोमेंटम को नहीं देख रहे, ठीक है। अब आप एक कैंडल से निकलिए और निकलने के बाद जिस कैंडल से आप ब्रेक करेंगे उसके हाई निकलेंगे तो लॉन्ग कर दूंगा। एक कैंडल से ब्रेक डाउन कीजिए और जिस कैंडल से ब्रेक डाउन किया अगर उसके नीचे आए लो ब्रेक किए तो मैं शॉर्ट कर दूंगा। बिल्कुल क्लियर है कॉन्सेप्ट, ठीक है। इसी तरह अब देखते हैं इसके बैक टेस्ट को। बात क्लियर होगी, क्या बताना चाह रहा हूँ कि दो नॉड फॉर्मेशन, इसको कहते हैं, मैं जो इसको मैंने नाम दिया वो है नॉड फॉर्मेशन, कि प्राइस में गांठ लग गई है, एक तरफ से सेलर खींच रहा है और निचले स्तर से बायर, ऊपर से सेलर खींच रहे हैं नीचे से बायर। अब प्राइस कहीं भी जा सकता है, इसमें से कोई एक जीतेगा, जो जीतेगा उसकी तरफ हम चल देंगे। हाई ब्रेक हो गए तो बायर विन है, लो ब्रेक हो गए तो सेलर विन है। इंस्टीट्यूशनल बायर विन है तो हम लोग बड़े पैसे के पीछे अपना छोटा पैसा लगाएंगे, ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। इंस्टीट्यूशनल सेलर विन है तो हम लोग बड़े पैसे के पीछे छोटा पैसा लगाएंगे, शॉर्ट की ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे, ठीक है। अब इस पूरे फॉर्मेशन को हम लोग लाइव तो भी आप चलते हुए देख लेंगे हालांकि, ठीक है, हाई मार्क करके रख लीजिए, सैंतालीस आठ सौ के आसपास का प्राइस बन रहा है। और अब हम लोग एक डेली टाइम फ्रेम पर इसका एक मोमेंटम के लिए देख लेते हैं कि कैसे मोमेंटम मिलता है। देखिए आइए, मैं आपको बार बार चेक करा दूंगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए दो कैंडल्स, एक कैंडल हैमर नीचे से, एक नीचे से इधर, दो कैंडल फॉर्मेशन हुए, प्राइस में हाई लो मार्क कर लीजिए। प्राइस लो तक आया लेकिन लो ब्रेक नहीं किया, ब्रेक क्या किया, हाई, हाई ब्रेक किया तो मोमेंटम हायर साइड। यहाँ पर आ जाइए, जहाँ जहाँ आप बोलेंगे मैं वहाँ वहाँ आपको दिखा दूँगा, जहाँ जहाँ आप बोलेंगे वहाँ। ये दो कैंडल्स के फॉर्मेशन देख लीजिए, एक ऊपर डोजी है एक नीचे, हैमर इन्वर्टेड हैमर की तरह। अच्छा, बिल्कुल इतना बड़ा फॉर्मेशन नहीं होना चाहिए, ध्यान रखिए कि हैमर मैंने बताया हैमर है लेकिन हैमर फॉर्मेशन बड़े होते हैं, यहाँ पर डोजी साइज में हैमर चाहिए, ध्यान रखिएगा, डोजी साइज का हैमर, डोजी साइज का हैमर समझते हैं, ये इन्वर्टेड हैमर है, छोटा अपर विक हो लोअर विक हो लेकिन छोटे हो, बॉडी साइज हो छोटा हो, उन कैंडल्स को हम लोग यहाँ पर प्रेफर करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, इस कैंडल के हाई मार्क कीजिए, लो मार्क, लो निकल गए ना, मोमेंटम मिलेगा। यहाँ पर हाई निकल गए ना, मोमेंटम मिलेगा। बात क्लियर हो गई। इस तरह से जब आप प्राइस को देखेंगे तो आप पाएंगे कि कभी गलतियां नहीं हो रही, कभी भी नहीं। बस आप देखते रहिए। यहाँ पर देखिए, अभी रिसेंट आपको डेली टाइम फ्रेम पर यहाँ पर देखिए, ये दो कैंडल्स के फॉर्मेशन, एक ये एक ये। जैसे ये लो निकले तो प्राइस ने देखिए एक सडन मोमेंटम दिया ना, हम लोगों ने इसको ट्रेड किया, हमारे ट्रेडर्स ने प्रॉफिट बुकिंग की, ठीक है। इस तरह से आप किसी भी टाइम फ्रेम को ट्रेड कीजिए, जहां भी, जैसे अभी हम लोगों को जो नॉट फॉर्मेशन मिल रहा है वो किस टाइम फ्रेम पर, आवरली पर मिल रहा है, ठीक है। तो आवरली पर इंतजार करेंगे, हाई लो मार्क कर लेंगे और ऐसे बैठेंगे शांति से। न्यूट्रल है हम लोग, कोई बायस डिसीजन नहीं, किसी की तरफ नहीं सोचना है, जो विन कर जाए। अब छोटे टाइम फ्रेम पर चले जाइए, पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर बैठिए सुकून से। जैसे ये हाई निकलेंगे, जिस कैंडल से हाई ब्रेक हो, हाई ब्रेक होने के बाद जिस कैंडल से हाई ब्रेक हो उसके हाई निकल जाए तो लॉन्ग कर दीजिए, ठीक है। पूरी तरह से प्राइस एक्शन बहुत अच्छे से फॉलो अप करता है प्राइस एक्शन, ठीक है। बहुत आसानी से इन चीज़ों को सीखिए। कोई भी डाउट रह गया हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए, टेलीग्राम का लिंक है, व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक है, वहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट डिटेल भी मिल जाएंगी, ठीक है। वहाँ पर आप अपनी कोई भी दुविधा हो तो बता सकते हैं। चलिए, धन्यवाद।